तो दोस्तों आज 9 जून 2023 बात करेंगे इस वीडियो पे चार ऐसे इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर के ऊपर। आज मार्केट क्लोज हो जाने के बाद कुछ ऐसा न्यूज़ आया जो कि ये सारे कंपनी की शेयर के लिए थोड़ा सा BAD NEWS है। अब देखिए गिरावट होना ना होना वो तो बात की बात है, बट अल्टीमेटली मैं आपको बोलूँगा सोमवार के दिन जैसे बाजार ओपन होगा यानी नेक्स्ट ट्रेडिंग वीक पे आपका कड़ी नज़र होना चाहिए ये चारों इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर के ऊपर। अब चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि ये न्यूज़ का पब्लिश टाइम क्या है। तो देखिए ये न्यूज़ पब्लिश्ड हुआ आज यानी 9 जून 2023 को शाम को पाँच बज के इक्कीस मिनट, मतलब मार्केट ऑलरेडी उस टाइम पे क्लोजिंग हो गया था। तो न्यूज़ का हेडलाइन कुछ ऐसा है कि ग्रोथ कंसर्न, मैक्वारी एक बहुत बड़ा ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनी। अब देखिए मैक्वारी बोलिए, जेपी मॉर्गन बोलिए, इस टाइप की जो ब्रोकरेज कंपनी या रेटिंग एजेंसी कंपनी जब कोई शेयर को यहाँ पे कवर करता है, रेटिंग देता है, टारगेट देता है, तो उसका इंपैक्ट दोस्तों नेक्स्ट डे आपको मार्केट में जरूर देखने को मिलता है। तो इसका प्राइम एग्जाम्पल इसके पहले भी हमने देखा था, बहुत सारे ऐसे शेयर हैं बहुत ज़्यादा ऊपर पहुंच गया था, फिर एकदम से डाउनग्रेड किया, शेयर में गिरावट हुआ। तो आप देख सकते हो Macquarie downgrade HDFC Life, ICICI Prudential Life, SBI Life despite valuation comfort. तो बेसिकली यहाँ पे मेंशन किया कि ये सारे जो शेयर्स को मेनली इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी को यहाँ पे डाउनग्रेड किया, बट इसका वैल्यूएशन काफ़ी डिसेंट है। अब देखिए डाउनग्रेड करने के पीछे भी बहुत सारा रीज़न है। हमने देखा लास्ट एक साल पे या लास्ट दो तीन क्वार्टर में ये सारे इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी का परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं था। इवन अगर आप क्वार्टर फोर भी उठा के देखोगे, बाकी हम डिस्कशन करेंगे यहाँ पे एसबीआई लाइफ को छोड़ के दोस्तों बाकी जो इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी का परफॉर्मेंस एज सच कुछ अच्छा नहीं था। आप देख सकते हो एसबीआई लाइफ का भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा था, फिर भी कोई बहुत बड़ा ग्रोथ तो यहाँ पे नहीं रखा था। रेवेन्यू के अंदर भी छोटा मोटा ग्रोथ था, तीन परसेंट साढ़े तीन परसेंट के आसपास। उसके साथ साथ देखिए मार्केट का जो एस्टिमेट था मार्च क्वार्टर में उसको भी बीट नहीं कर पाया, मतलब ये अच्छा परफॉर्म किया उसके बावजूद भी मार्केट का जो एस्टिमेट उसको बीट नहीं कर पाया। HDFC लाइफ की बात करें तो इसका परफॉर्मेंस तो सबसे ख़राब था, बहुत ही ज़्यादा ख़राब। आप देख सकते हो रेवेन्यू को छोड़ के बाकी सेगमेंट वाइज गिरावट था। उसके साथ साथ आप देख सकते हो एज यूजुअल कि यहाँ पे मार्केट का जो एस्टिमेट था उसको बीट नहीं कर पाया। तो ये सारे बहुत सारे रीज़न यहाँ पे मैक्वारी ने मेंशन किया। साथ साथ ये भी मेंशन किया दोस्तों, आप अगर इस साल जो कि फर्स्ट फरवरी 2023 को इंडिया का बजट पेश हुआ था, वहाँ पे आप अगर आपने ध्यान से सुना होगा इंश्योरेंस सेक्टर के ऊपर भी एक इंपॉर्टेंट टैक्सेशन रूल दोस्तों लागू किया। कौन सा टैक्सेशन मैं आपको बताता हूँ कि जिसका एनुअल प्रीमियम पाँच लाख से ज़्यादा है, ठीक है, जिनका एनुअल प्रीमियम पाँच लाख से ज़्यादा है उनको उसके बाद मतलब फर्स्ट अप्रैल के बाद से टैक्स पे करना पड़ेगा, यानी टैक्स भरना पड़ेगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे क्लियर कट उस टैक्स रूल के ऊपर भी मेंशन किया कि growth going forward driven by the new tax rule. तो ये यहाँ पे बहुत सारे जो इंपॉर्टेंट रीजन की वजह से कंपनी का परफॉर्मेंस यहाँ पे ड्रॉप हो सकता है, टैक्स की वजह से भी यहाँ पे थोड़ा बहुत ड्रॉप हो सकता है। तो जिस वजह से यहाँ पे मैक्वारी ने ये सारे जो इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनीज है इसको डाउनग्रेड किया। अब देखिए कितना कितना रेटिंग दिया, कितना कितना टारगेट दिया, चलिए थोड़ा देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे HDFC लाइफ, जिसका परफॉर्मेंस क्वार्टर फोर में भी काफ़ी ख़राब था। इसको रिड्यूस का रेटिंग दिया, मतलब कम करने के लिए, सेल करने के लिए आप बोल सकते हो एक तरफा। उसके साथ साथ टारगेट देखिए पाँच सौ छप्पन रुपये का, डाउन साइड पंद्रह परसेंट। बाकी बात करें दूसरे कंपनी आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, आप देख सकते हो यहाँ पे भी कट किया 16 परसेंट। पहले टारगेट दिया था चार सौ छियासी रुपये का, इस बार टारगेट प्राइस कट किया 16 परसेंट। पहले आप देख सकते हो जो कि H D F C life के अंदर टारगेट दिया था मैक्वेरी ने छः सौ पचपन रुपये का, इस बार दोस्तों पंद्रह परसेंट डाउन साइड यहाँ पे कट किया पाँच सौ छप्पन रुपये का। और आज भी, आज की डेट पे अपने हमने दे, देखा कि बहुत सारे जो शेयर्स हैं नेगेटिव में क्लोजिंग दिया। अब एक एक के साथ एक हम बात करेंगे इंडिविजुअली, तो ध्यान से सुनना कहाँ तक गिर सकता है या अगर गिरावट हुआ तो, क्योंकि देखिए ये तो ऑफकोर्स यहाँ पे नेगेटिव न्यूज़ है, इसका इम्पैक्ट ऐसा आएगा पॉजिटिव या नेगेटिव वो तो मंडे के दिन ही मालूम पड़ जाएगा। बट मैं आपको बोलूँगा यहाँ पे जितने भी चार शेयर मैं आपको रिकमेंड करूँगा इसको ऊपर नज़र जरूर रखना। और ये चार शेयर में मुझे एक ही शेयर ठीक सबसे ठीक ठाक लगता है वो है S B I life, because इसका वैल्यूएशन काफ़ी डिसेंट है, कंपनी का परफॉर्मेंस इतना टफ सिचुएशन पे भी काफ़ी अच्छा कंपनी मेंटेन किया। दूसरा कंपनी का रिटर्न्स का प्रोफाइल यहाँ पे जितने भी इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी है सबसे अच्छा है। लास्ट एक साल पे देखिए ये एकमात्र शेयर जो कि छः परसेंट के ऊपर रिटर्न दिया, मतलब पॉजिटिव ने रिटर्न दिया। पाँच साल की बात करें 82 परसेंट का रिटर्न, फिर भी देखिए कोई बहुत बड़ा रिटर्न तो नहीं है, बट इंश्योरेंस सेक्टर के मामले में अगर हम बात करें तो काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया। वही अगर हम बात करें सेम टू सेम अगर आप देखोगे H D F C life, देखिए एक साल पे यहाँ पे आपको नेगेटिव में रिटर्न दिखेगा। पाँच साल की बात करें तो देखिए सिर्फ और सिर्फ तेईस परसेंट, और एस बी आई लाइफ का कितना था ये देखिए एटी टू परसेंट। तो आप समझ सकते हो मैं क्यों बार बार आपको बोलता हूँ कि इंश्योरेंस सेक्टर में एक तो ग्रोथ बहुत ज़्यादा धीमे होती है, स्लो होती है, और अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो S B I life best option है। तो ये सारी चीज़ आपको ऑब्जर्व करने की जरूरत है। देखिए आई सी आई सी आई पोटेंशियल की बात करें ग्यारह परसेंट डाउन एक साल पे, ठीक है। पाँच साल की बात करें सिर्फ और सिर्फ तेईस परसेंट। और चौथा शेयर जो हमारी लिस्ट में है L I C. L I C तो हमने मतलब यहाँ पे बोलने की ज़रूरत ही नहीं है, ये इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी है, एक तो सरकारी कंपनी है जिस वजह से इसका मतलब ग्रोथ डबल स्लो हो जाएगा। उसके साथ साथ ये एक मैच्योर कंपनी है, ध्यान से सुनना मेरा बात को, मैच्योर कंपनी मतलब कंपनी का मार्केट कैप्चर ऑलरेडी इंडिया में बहुत ज़बरदस्त है, तो जिस वजह से कंपनी का जो मार्केट एक्सपेंशन आपको बहुत ज़्यादा स्लो देखने को मिलेगा, ठीक है। और उसके साथ साथ एल I C की बात करें, देखिए ये डिविडेंड भी कुछ खास नहीं देते, अक्सर हमने देखा पी एस यू stock में बहुत अच्छा डिविडेंड पे किया जाता है। खैर दोस्तों अब देखिए हमेशा आपको प्रिकॉशन लेके चलना चाहिए, हमेशा मार्केट में हो या नॉर्मल लाइफ में हो, तो हमेशा मैं आपको बोलता हूँ कि कहाँ पे गिर सकता है, कहाँ तक सपोर्ट है, सब कुछ आपको जानना चाहिए। तो अगर हम बात करें एस बी आई लाइफ जो कि ये चारों कंपनी में सबसे अच्छा कंपनी है, इसके अगर हम बात करें शेयर देखिए कुछ टाइम पहले बारह सौ तक पहुंचा था, लगभग एक हज़ार एक सौ नब्बे रुपये। फिर देखिए थोड़ा करेक्शन हुआ, फिर देखिए अल्टीमेटली इसके अंदर ब्रेकआउट आया, और ब्रेकआउट के बाद देखिए जब छोटा मोटा करेक्शन हुआ, कभी बारह सौ दो कभी बारह सौ पाँच, इसी लेवल के आसपास हर बार हमने देखा शेयर को सपोर्ट मिला। और आज की डेट में शेयर देखिए कहीं ना कहीं अपना जो हाई है उसके काफ़ी नज़दीक आ चुका है। हाई है तेरह सौ चालीस रुपये और शेयर चल रहा है बारह सौ अट्ठाईस रुपये। इनकेस अगर करेक्शन होता है, मुझे लगता है यहाँ पे सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल रहेगा एस बी आई लाइफ के केस में एक हज़ार एक सौ नब्बे से लेके बारह सौ रुपये का लेवल, ये सबसे अच्छी सपोर्ट लेवल। और ऊपर की तरफ नो डाउट बारह सौ पचास से लेके तेरह सौ के आसपास एक अच्छा रेजिस्टेंस भी है। नेक्स्ट अगर हम बात करें H D F C life, तो देखिए H D F C life की शेयर लास्ट एक महीने पे थोड़ा थोड़ा करके ऊपर मूव जरूर कर रहा है, बट एक महीने पे साढ़े तीन परसेंट का रिटर्न, जहाँ पे पूरा मार्केट इतना ऊपर पहुँच चुका है, दूसरे बड़े कंपनी का शेयर इतना ऊपर पहुँच चुका है, वही केस में अगर हम बात करें साढ़े तीन परसेंट का मतलब ऐसा कोई बहुत बड़ा रिटर्न नहीं दिया। बट हाँ बीच में जहाँ तक गिर गया था करीब करीब साढ़े चार सौ रुपये के आसपास, चार सौ साठ के आसपास, वहाँ से तो नो डाउट थोड़ा बहुत यहाँ पे रिकवर कर चुका है। अब बात करेंगे इसका क्या इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, तो लास्ट एक महीने की चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग मैं बोल रहा हूँ शेयर साढ़े पाँच सौ रुपये के आसपास एक बढ़िया यहाँ पे कंसोलिडेट किया था, बहुत अच्छा स्टेबल भी था, बहुत अच्छा सपोर्ट भी था। तो जिस वजह से मुझे लगता है कि अगर इनकेस शेयर के अंदर गिरावट होता है, अब देखिए गिरावट होगा नहीं होगा वो तो फ्यूचर की बात है और फ्यूचर किसी को नहीं मालूम, बट हाँ हमेशा आपको प्रिकॉशन लेकर चलना चाहिए। सपोर्ट कहाँ पे है वह है साढ़े पाँच सौ का लेवल, क्योंकि इसके पहले भी हमने देखा था काफ़ी लंबे समय से साढ़े पाँच सौ के आसपास शेयर काफ़ी यहाँ पे स्टेबल भी था, कंसोलिडेट भी किया था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये सारे शेयर के मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ कि खरीदारी कीजिए, बस मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपके पास अगर शेयर है तो इसको नज़र रखिए, उसके साथ साथ अगर गिरावट होता है तो ये सारे इंपॉर्टेंट सपोर्टेबल है। बाकी बात करें देखिए आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, ये भी देखिए लॉन्ग टर्म में कोई खास हमें ऐसा रिटर्न नहीं दिया। आप देख सकते हो जब लिस्ट हुआ था सिक्सटीन में, और अभी अगर हम बात करें हो चुका आपका ट्वेंटी थ्री, मतलब इतने सालों पे सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी परसेंट तक भी रिटर्न नहीं दिया, ठीक है। इतना ज़्यादा वॉलेटिलिटी, तो जिस वजह से मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि देखिए इंश्योरेंस सेक्टर में बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ आपको स्लो देखने को मिलता है, मतलब बहुत ही जो पोटेंशियल है रिटर्न्स का प्रोफाइल बहुत ही स्लो है। बाकी बात करें लास्ट एक महीने पे, ये शेयर भी आप देख सकते हो कोई मतलब यहाँ पे पहले की बात करें तो लगभग 420, 430 के आसपास कंसोलिडेट कर रहा था। अभी अगर हम बात करें ऑलमोस्ट 500 के आसपास पहुंच चुका है, ठीक है, अपने ऑल टाइम हाई के आसपास। तो इनकेस अगर गिरावट होता है आई थिंक यहाँ पे इस बार 440 से 450 के भीतर एक अच्छा सपोर्ट है आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल के लिए। बाकी बात करेंगे एलआईसी, तो देखिए एलआईसी के ऊपर इसके पहले भी मैं बहुत बार मना किया था कि इसके ऊपर अभी इमीडिएटली तो इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं, कितने भी कंपनी प्रॉफिट कमा ले, बाकी देखिए वो डिपेंड करता है आपके ऊपर। बट हाँ साढ़े पाँच सौ रुपये के आसपास इसके पहले भी हमने देखा था एलआईसी के ऊपर एक अच्छा सपोर्ट था। बाकी दोस्तों अगर आपका कोई डाउट्स वगैरह है आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।